हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय हम CSS सीख रहे हैं और यह CSS का वीडियो नंबर 16 है। और आज की इस वीडियो में हम एक प्रोजेक्ट बनाएंगे जो है हमारा navigation bar. क्योंकि जब हम कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उस वेबसाइट में navigation bar सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं। इसलिए इस वीडियो में हम navigation bar बनाना सीखेंगे, जो आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, जिसमें home, notes, about us, ADCA course, जिसमें home, notes, YouTube, ADCA course, about us, इस तरीके के navigation bar दिए गए हैं। तो इस प्रोजेक्ट को हम इस वीडियो में बनाना सीखेंगे। तो चलिए यहाँ से हम इस प्रोजेक्ट को करेंगे क्लोज और ओपन कर लेते हैं नोटपैड प्लस प्लस को। तो हमने यहाँ पे नोटपैड प्लस प्लस को ओपन किया। अगर आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से HTML और CSS बिल्कुल शुरू से सीख रहे होगे तो आप लोगों को पता होगा कि नोटपैड प्लस प्लस क्या होता है और इसका यूज हम किस लिए करते हैं। तो यहाँ पर हमने पहले से ही थोड़ा HTML का कोड लिखा है जो बिल्कुल बेसिक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, सबसे पहले हमने HTML tag open किया और यहाँ पर हमने HTML tag को क्लोज किया। फिर हमने हेड सेक्शन ओपन किया और यहाँ पर हेड सेक्शन क्लोज किया और बीच में हमने टाइटल टैग को ओपन कर लिया। फिर यहाँ पे हमने बॉडी टैग रखा। अब जो भी कंटेंट हम लिखेंगे वो हमारा बॉडी टैग के अंदर ही होगा। तो यहाँ पर हमने इतना कोड लिखा है क्योंकि बेसिक कोड है, आप लोग भी बहुत ही आसानी से लिख सकते हो। तो यहाँ से इस फाइल को हम सेव कर लेंगे। सेव करने के लिए कंट्रोल एस प्रेस करेंगे जो शॉर्टकट होती है, और हम इस फाइल को डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। तो यहाँ से डेस्कटॉप पे सेलेक्ट किया और यहाँ पर हम अपनी फ़ाइल का नाम रखेंगे L M P dot H T M L, क्योंकि जब हम कोई भी HTML की फ़ाइल सेव करते हैं तो हमें एक्सटेंशन डॉट HTML ज़रूर लगाना है। तो यहाँ से हमारी जो फाइल है LMP है और डॉट HTML इस फाइल का एक्सटेंशन है, और यहाँ से आप फाइल को सेव कर लेंगे। तो हमने फाइल को सेव कर लिया। आप लोग यहाँ पर अभी देख पा रहे होंगे L M P dot H T M L की जो फाइल है ये हमारी L M P dot H T M L की फ़ाइल है, और यहाँ पर अभी कोई भी कोड नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने केवल भी HTML का स्ट्रक्चर ही रेडी किया। तो यहाँ पर हमने इतना कोड लिख लिया। अब हमें क्या करना है, बॉडी टैग के अंदर जो हमें navigation bar बनाना है वो हमको यहाँ पर टाइप करना है। तो सबसे पहले navigation bar बनाने के लिए यहाँ पर हम टाइप करेंगे UL tag. UL tag जो होता है लिस्ट से रिलेटेड है। अगर आप लोग HTML पढ़े होगे तो आप लोगों को बहुत ही आसानी से पता होगा। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे UL tag, angle bracket open करना है, यहाँ पे UL tag open करेंगे और फिर हमको इंटर बटन प्रेस करके यहाँ पर हमको UL tag को क्लोज कर लेना है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर हम अब टाइप करेंगे LI, यहाँ पर हम LI tag open करेंगे और हमको यहीं पे LI tag को क्लोज कर लेना है। यहाँ पर हमने LI tag open किया और LI tag को क्लोज कर लिया और यहाँ पर हमको टाइप करना है होम, क्योंकि हम सबसे पहला जो नेविगेशन रखना चाहते हैं होम का रखना चाहते हैं। फिर इसी तरीके से हमको एक और LI यहाँ पे ओपन करना है और हमको LI यहाँ पे क्लोज कर लेना है। फिर बीच में हम यहाँ पे रखेंगे यूट्यूब। अपने हिसाब से आप जो भी डाटा रखना चाहें वो डाटा यहाँ पर रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने रखेंगे, तो यहाँ पर हम रखेंगे यूट्यूब, यूट्यूब रखा। फिर इसी तरीके से बार बार हमको एल I ही ओपन करना है और एल I close करना है, तो इसीलिए इसको हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट किए ले रहे हैं। तो यहाँ पर हमने कॉपी पेस्ट किया। अब यहाँ पर हम लिख लेंगे नोट्स। यहाँ पे हमको नोट्स लिखना है। आपकी वेबसाइट जिस भी टॉपिक से रिलेटेड हो उस टॉपिक से यहाँ पे नाम टाइप कर सकते हो। अब हमने यहाँ पे नोट्स रखा और यहाँ पर हम रख लेंगे ADCA course. यहाँ पर हम ADCA course रखेंगे। फिर हम यहाँ पे नीचे एक और एल I हमको ओपन करना है। इस तरीके से एल I open करेंगे और यहाँ पर हमको टाइप कर लेना है अबाउट अस। यहाँ पे हम अबाउट अस टाइप करेंगे। तो इतना कोड हमने यहाँ पे लिखा। फिर फाइल को सेव करेंगे और आएंगे अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर और जो हमारी फाइल थी L M P dot H T M L की, इसको यहाँ से ओपन कर लेना है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे home, YouTube, notes, A D C A course और अबाउट अस, ये चीज़ें हमारी आ रही हैं। फिर हम नोटपैड प्लस प्लस पे आएंगे। इतना तो आप लोग बहुत ही आसानी से कर सकते हो क्योंकि बहुत ही सरल है। सबसे पहले हमने यहाँ पे यू एल टैग ओपन किया और यू एल टैग को लास्ट में क्लोज किया। बीच में हमको यहाँ पे एल I tag open करना है, एल I tag को क्लोज कर लेना है इस तरीके से। फिर हमने एल I tag open किया, एल I tag को क्लोज किया। इतना हम यहाँ पे काम करेंगे। अब यहाँ पे जो होम दिया गया है, अब हमें यहाँ पे लिंक लगाना है, क्योंकि जब कोई भी व्यक्ति navigation bar पे क्लिक करेगा तो उसके सामने इस लिस्ट में जो भी लिंक लगी होगी वही पेज ओपन होगा। क्योंकि जब कोई भी वेबसाइट बनाई जाती है तो इसी तरीके से हमारी वेबसाइट होती है। जब हम नोट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो नोट्स का सेशन ऐड होगा, यानी कि लिंक किया गया होगा, वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे हम प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, इसीलिए कोई भी लिंक भी नहीं लगाए। आप लोग इनको आसानी से लगा सकते हो जब हम अभी यहाँ पे इसका प्रैक्टिकल देखेंगे। तो क्या करना है, नोटपैड प्लस प्लस में आना है। अब होम पे हमको लिंक लगाना, तो लिंक लगाने के लिए एक टैग होता है एंकर टैग। तो यहाँ पे हमको ए टैग ओपन करना है। ये टैग ओपन करेंगे और इस साइड में हमको ए टैग को यहाँ पे क्लोज कर देना है। यहाँ पे हमने ए टैग ओपन किया, ए टैग को क्लोज कर दिया और बीच में हमको यहाँ पे लिंक का एक रेफरेंस होता है जिसको हम बोलते हैं हाइपर रेफरेंस। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे H R E F, H R E F type करेंगे, इक्वल लगाएंगे और डबल कोट के अंदर यहाँ पे जो भी लिंक हमको लगानी होती है वो लिंक हमको लगानी है। लेकिन यहाँ पर हम कोई भी लिंक अभी नहीं लगाएंगे, यहाँ पर हम लिंक के स्थान पे हैशटैग टाइप कर देंगे। जो भी लिंक लगानी होती है यहाँ पे हमें टाइप करना है। अगर आप किसी वीडियो का लिंक लगाना चाहते हैं या फिर आपके पास वेब पेज है, यानी कि वेबसाइट का एक पेज है, उस पेज को यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो इसी तरीके से जितने भी हमने यहाँ पे YouTube notes ADCA course about us type किया, सभी पे हमको लिंक लगा देनी है। तो हम यहाँ पे सभी पे लिंक लगा लेंगे। आप लोग समझ तो गए ही होंगे, अगर हम एक एक करके लगाएंगे तो समय हमारा अधिक लगेगा। तो यहाँ पर हम सभी पे एक साथ लगा लेते हैं। यहाँ पर हमने सभी पे लिंक लगा लिया। तो इस तरीके से अगर हमें कोई भी लिंक लगानी हो तो बहुत ही आसानी से लिंक हम इस पर लगा सकते हैं। तो ये हमारा यूएल टैग के अंदर एल आई ओपन हो गया और यहाँ पे हमने नेविगेशन के लिए इतना कोड लिख लिया है। अगर आप लोग नीचे कोई पैराग्राफ देना चाहें तो यहाँ पर पैराग्राफ भी दे सकते हैं। उसके लिए हम पी टैग ओपन करेंगे, यानी कि पैराग्राफ के लिए पी टैग ओपन किया और यहाँ पर हमको पी टैग को क्लोज कर लेना है कुछ इस तरीके से। अब बीच में जो भी हमको पैराग्राफ रखना वो हम यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर हमने अपना पैराग्राफ लिख लिया। अब हम आएंगे अपने प्रोजेक्ट में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे हमारे पैराग्राफ भी आ रहा है और ऊपर हमारी जो भी नेविगेशन के लिए हमने बनाया है होम यूट्यूब, इसमें लिंक भी लग गई हैं। तो इतना तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। तो इतना कोड हमने यहाँ पे लिख लिया। इतना लिखने के बाद अब यहाँ पर जो हमने यूएल टैग ओपन किया है इसकी हमें स्टाइल करना है, यानी कि इस navigation bar के लिए हमको CSS लिखनी है। तो CSS लिखने के लिए यहाँ पर हम इंटरनल CSS यूज करेंगे। इंटरनल CSS हम हेड सेक्शन के अंदर यूज करते हैं। हेड सेक्शन के अंदर जब हम इंटरनल CSS यूज करेंगे तो हमको यहाँ पे स्टाइल टैग ओपन करना है। यहाँ पर हम स्टाइल टैग ओपन करेंगे और यहाँ पे हमको स्टाइल टैग को क्लोज कर लेना है। यहाँ पर हमने स्टाइल टैग ओपन की और स्टाइल टैग हमको यहाँ पे क्लोज कर लेना है। स्टाइल टैग को हमने क्लोज कर लिया। इतना काम कर लेने के बाद फिर इसी के अंदर अब हमको CSS लिखनी है। तो यहाँ पर हम CSS लिखेंगे। तो CSS सबसे पहले हम बॉडी के लिए लिखते हैं, जो यहाँ पे बॉडी टैग है यानी कि पूरे पेज के लिए CSS लिखेंगे। तो यहाँ पे हमको टाइप करना है बॉडी। यहाँ पे हम बॉडी टाइप करेंगे, टाइप करेंगे बॉडी, बॉडी टाइप किया और करली ब्रैकेट ओपन और करली ब्रैकेट क्लोज करना है और बीच में हमको CSS लिखनी है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले रखेंगे फॉन्ट साइज, यानी कि इस पूरे पेज में जो भी टेक्स्ट लिखा है उस टेक्स्ट का साइज हम अपने हिसाब से निर्धारित कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फॉन्ट साइज प्रॉपर्टी होती है टेक्स्ट साइज के लिए, तो यहाँ पर हम फॉन्ट साइज यूज करेंगे, कॉलन लगाएंगे। अब हम फॉन्ट साइज रखना चाहते हैं 20 पिक्सल, यानी कि इस पूरे पेज में जितना भी फॉन्ट है वो हमारा 20 पिक्सल का ही रहे, 20 पिक्सल तक इसका साइज दिखाई दे। फिर हम टाइप करेंगे नीचे यहाँ पे मार्जिन, यानी कि जो उसमें टेक्स्ट लिखा हुआ है उसकी मार्जिन बिल्कुल जीरो हो जाए। अब मार्जिन क्या होती है, मार्जिन आप लोग बहुत ही अच्छे से जानते होंगे, अभी हम आपको बताते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले बॉडी के लिए CSS लिखी, फॉन्ट साइज बॉडी में हमने रखा 20 पिक्सल और मार्जिन हमने यहाँ पे जीरो सेट कर दी। अब आएंगे अपने प्रोजेक्ट में, हम अपने प्रोजेक्ट में यहाँ से ओपन करते हैं, प्रोजेक्ट में आएंगे तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो यहाँ पे home, YouTube, notes, ADCA course दिखाई दे रहा है, इसके लेफ्ट और इसके राइट साइड में कुछ स्पेस छूटा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर भी कोई मैटर नहीं लिखा इसलिए राइट साइड में नहीं पता चलेगा, लेकिन लेफ्ट साइड से कुछ मार्जिन यहाँ पे छूटी हुई है, इसीलिए हमने यहाँ पे बॉडी में मार्जिन जीरो की, और इसको जैसे ही रिफ्रेश करेंगे साइज भी बड़ा हो जाएगा और लेफ्ट साइड से भी जगह हमारी कम छूट जाएगी। यही हमारी मार्जिन होती है। तो बॉडी के लिए हमें इतना कोड लिखना है। फिर हमको अब यहाँ पे अपनी यूएल टैग के लिए कोड लिखना है। जो यहाँ पर यूएल टैग है, यूएल टैग के लिए हम कोड लिखेंगे, क्योंकि इसमें जो भी मैटर लिखा हुआ उसको हमें स्टाइलिश बनाना है। क्योंकि जो हमारी CSS होती है, CSS का काम ही होता है वेबसाइट को स्टाइल बनाना, यानी कि कलरफुल वेबसाइट को हम बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम यूएल टैग लगाएंगे, यूएल टैग लगाएंगे और हमको यहाँ पे करली ब्रैकेट ओपन और करली ब्रैकेट को क्लोज कर लेना है। यहाँ पर हम करली ब्रैकेट ओपन और करली ब्रैकेट क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर हमने यूएल टैग ओपन किया, करली ब्रैकेट लगाया और करली ब्रैकेट को क्लोज किया। सबसे पहले यहाँ पे हम लिखेंगे list style type, list style type हमको लिखना है। तो यहाँ पर हम लिस्ट स्टाइल टाइप लिखेंगे और लिस्ट स्टाइल टाइप में हमको टाइप करना है नन। अब आप लोग सोच रहे होंगे लिस्ट स्टाइल टाइप नन क्यों किया गया, तो लिस्ट स्टाइल टाइप नन इसलिए किया गया, यहाँ पर जो हमने बनाया है जैसे होम, यूट्यूब, नोट्स, इसमें इसके आगे डॉटेड पॉइंट आ रहे हैं, तो इन्हीं पॉइंट को हटाने के लिए हम यहाँ पे टाइप करेंगे list style type none. File को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश, तो इसके आगे जो भी पॉइंट थे वो पॉइंट हमारे हट जाएंगे। फिर यहाँ पे हमको मार्जिन और पैडिंग छोड़ना है। मार्जिन तो आप लोग समझते ही होंगे, इसके आगे यानी कि लेफ्ट राइट में जो भी जगह छूटी हुई है वो बिल्कुल बराबर हो जाए, और पैडिंग भी हमको छोड़ना है, जो होम यूट्यूब है इसके बीच में हमको गैप करना है। तो यहाँ पर हम आएंगे, यहाँ पे हमको टाइप करना है मार्जिन। मार्जिन हमको यहाँ पे रखनी है जीरो पिक्सल। यहाँ पे हम टाइप करेंगे margin zero, zero pixel margin type करना। फिर हम यहाँ पे टाइप करेंगे पैडिंग, यहाँ पे हमको पैडिंग टाइप करना है, पैडिंग भी हमको जीरो रखना है, पैडिंग जीरो रखेंगे। फिर हमको पैडिंग के बाद यहाँ पे टाइप करना है ओवरफ्लो, ओवरफ्लो हिडन रखना है, तो ओवरफ्लो टाइप किया, प्रॉपर्टी होती है, कॉलन लगाएंगे और यहाँ पे हमको टाइप करना है हिडन, फिर हम सेमी कॉलन लगा देंगे। इतना कोड लिखेंगे। फिर इसके बाद हमको बैकग्राउंड कलर रखना है, यानी कि जो भी यहाँ पे लिंक लगी हैं इनके पीछे का बैकग्राउंड कलर बदलना है। तो यहाँ पर हम आएंगे और यहाँ पे हमको टाइप करना है बैकग्राउंड कलर। यहाँ पे हम बैकग्राउंड कलर टाइप करेंगे और यहाँ पे हमको कॉलन टाइप करना है। अब बैकग्राउंड कलर आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बैकग्राउंड कलर रखेंगे ब्लू, बैकग्राउंड कलर ब्लू रखेंगे, सेमी कॉलन लगाएंगे और फाइल को हमें सेव कर लेना है। फिर आएंगे प्रोजेक्ट में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही हमने यहाँ पे रिफ्रेश किया, आप लोग देख पा रहे होंगे इसके पीछे जो भी लिंक थी उसका बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ब्लू हो जाएगा। अब यहाँ पे जो लिंक लगी हुई ये नहीं शो हो रही, ये इसलिए नहीं शो हो रही हैं क्योंकि यहाँ पर हमने टेक्स्ट का कलर अभी कोई भी चेंज नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पर ये लिंक नहीं शो हो रही। तो यहाँ पर हमने बैकग्राउंड कलर ब्लू सेट कर दिया और इसका रिजल्ट ये आ रहा है, आप लोग जान भी गए होंगे। फिर इसके बाद हमें और कोड लिखना है, तो यहाँ पे इंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे हमको लिखना है एल आई, यहाँ पे हम टाइप करेंगे L I, L I tag और हमको curly bracket open curly bracket close करना है और यहाँ पे इंटर बटन प्रेस करेंगे। अब यहाँ पे हमें टाइप करना है फ्लोट लेफ्ट। फ्लोट एक प्रॉपर्टी होती है, लेफ्ट का मतलब जो भी डाटा वो हमारा लेफ्ट साइड से ही रहे, यानी कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे थोड़ी देर के लिए यहाँ पर जो हमने कलर ब्लू रख दिया है, इसको यहाँ पे हम एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे थोड़ा हटा देते हैं, इसको करेंगे डिलीट, फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे ताकि आप लोग थोड़ा समझ जाएं। फिर हम यहाँ पे बैकग्राउंड कलर सेट कर देंगे। अब हमें यहाँ पे फ्लोट लेफ्ट रखना है, तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे फ्लोट और लगाएंगे कॉलन और यहाँ पे टाइप करेंगे left property, float left semi colon, file को सेव किया, ब्राउजर में आएंगे और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया तो आप लोग देख पा रहे होंगे अभी जो हमारी लिंक थी ये बिल्कुल नीचे आ रही थी और हमने फ्लोट लेफ्ट रखा तो जो भी डाटा बिल्कुल लेफ्ट साइड से राइट की तरफ इस तरीके से जाएगा। यही हमारा फ्लोट होता है। तो आप लोग ये भी समझ गए होंगे कि ये चीज़ें क्या हैं। अब यहाँ पे पैडिंग में थोड़ी मिस्टेक आ रही है क्योंकि यहाँ पे हमने कॉलन नहीं लगाया, तो यहाँ पे पैडिंग में हमने कॉलन लगा के जीरो प्रॉपर्टी सेट कर दी। तो यहाँ पर हमने पैडिंग कॉलन और जीरो सेट की है। फिर फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया पैडिंग बिल्कुल जीरो हमारी आ रही है। तो आप लोग इतना तो समझ गए होंगे कि ये चीज़ें क्या हैं। फिर हम नोटपैड प्लस प्लस में आएंगे, फिर यहाँ पर हम इंटर बटन प्रेस करेंगे। अब यहाँ पे हमको एल आई ए के लिए प्रॉपर्टी लिखनी है, तो यहाँ पे हम एल आई यानी कि जो इसके अंदर लिस्ट बनी हुई है ये, अब हमें इसके लिए कोड लिखना है, यानी कि एल आई टैग के अंदर जो ये टैग है इसके लिए हमें कोड लिखना है। तो यहाँ पे हमें एल आई टाइप करेंगे, फिर हमको यहाँ पे एल आई के अंदर ये टैग लगाएंगे, curly bracket open curly bracket close करना है और यहाँ पर हमको अपना कोड लिखना है। इतना हमने टाइप किया। अब सबसे पहले इसमें हम रखेंगे डिस्प्ले ब्लॉक, डिस्प्ले ब्लॉक रखेंगे। यहाँ पे हम टाइप करेंगे डिस्प्ले ब्लॉक, डिस्प्ले ब्लॉक रखना है, यहाँ पे हम टाइप किया। फिर हमको यहाँ पे कॉलन लगाना है, फिर हम यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे, इंटर प्रेस करेंगे और इसके बाद में कलर वाइट रखना है, यानी कि इसके अंदर जो भी टेक्स्ट है उसका कलर वाइट होना चाहिए। यहाँ पे हम कलर वाइट करेंगे और सेमी कॉलन लगा देंगे। इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। लेकिन अब यहाँ पे जो हमने बैकग्राउंड कलर हटा दिया था, अब इसका कलर हम यहाँ पे सेट कर लेंगे ब्लू। इसका कलर हमने ब्लू सेट किया और इसके अंदर जो भी टेक्स्ट है एल आई ए में हमने उसका कलर यहाँ पर वाइट सेट किया। फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसका बैकग्राउंड कलर ब्लू आ रहा है और इसमें जो भी टेक्स्ट है इसका कलर यहाँ पर वाइट आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने कलर वाइट रख दिया। फिर यहाँ पे दिया गया है टेक्स्ट अलाइन सेंटर, यानी कि उसमें जो भी टेक्स्ट है वो टेक्स्ट बिल्कुल सेंटर में रहे। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे टेक्स्ट अलाइन टेक्स्ट अलाइन सेंटर, कॉलन लगाया और यहाँ पे हमको टाइप करना है सेंटर, टेक्स्ट अलाइन सेंटर, फिर सेमी कॉलन लगाएंगे। अब इसके बाद हमें एक और प्रॉपर्टी सेट करनी है पैडिंग की। पैडिंग का मतलब ये है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे अभी होम यूट्यूब बिल्कुल आपस में लिखे हुए हैं, यानी कि बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। तो इन सभी के बीच में हमको स्पेस छोड़ना है। यहाँ पर हम टाइप करेंगे पैडिंग, यहाँ पे हमको पैडिंग टाइप करना है और लगाएंगे कॉलन। फिर हम यहाँ पे 14 पिक्सल पहले पैडिंग हमको रखनी है और हमको स्पेस दे के फिर हमको यहाँ पे 16 पिक्सल पैडिंग रखनी है। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे और सेमी कॉलन लगाएंगे, फाइल को सेव करेंगे, आएंगे ब्राउज़र में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। जैसे ही रिफ्रेश किया तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे सारी हमारी जो लिंक थी वो अलग-अलग हो जाएंगी। फिर हम आएंगे नोटपैड प्लस प्लस में और यहाँ पे हमको एक और प्रॉपर्टी टाइप करनी है, टेक्स्ट डेकोरेशन। अब टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी क्या होती है? टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी ये है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसमें जो भी मैटर लिखा हुआ है हर मैटर के नीचे अंडरलाइन आई है। अब इसी अंडरलाइन को हटाना है तो यहाँ पर हमें टाइप करना है टेक्स्ट डेकोरेशन नन। यहाँ पर हमने टेक्स्ट डेकोरेशन टाइप किया, कॉलन लगाएंगे और यहाँ पे हम इसकी वैल्यू में रखेंगे नन। तो यहाँ पे हम नन प्रॉपर्टी यूज करेंगे, सेमी कॉलन लगाएंगे। इतना टाइप किया, फाइल को सेव करेंगे, आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसके नीचे जो भी अंडरलाइन थी वो हट जाएगी। तो इस तरीके से अगर कोई भी हमको प्रॉपर्टी बनानी होती है, navigation bar बनाने होते हैं, तो हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। लेकिन अभी एक यहाँ पे और है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जब हम इस पे माउस का कर्सर लेके जाते हैं तो यहाँ पर इसका कोई भी कलर चेंज नहीं होता। तो उसके लिए हमें नोटपैड प्लस प्लस में एक और कोड लिखना है जो हमारा है हावर कलर, यानी कि एल आई ये के अंदर जो भी कोड लिखा गया है हावर करने पर उसका कलर चेंज हो जाए। यहाँ पर हम लिखेंगे एल आई ये कॉलन हावर और हमको curly bracket open curly bracket close करना है। अब यहाँ पे हमको अपना कोड लिखना है। कोड में हम लिखेंगे हावर कलर। यहाँ पे हमने हावर कलर रखा। अब हम हावर करने पे जो बैकग्राउंड कलर है वो चेंज हो, तो हावर करने पे बैकग्राउंड कलर होना चाहिए रेड। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे रेड और हम लगा देंगे सेमी कॉलन। फाइल को सेव करेंगे, ब्राउज़र में आएंगे और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया और इस पर जब हम माउस का कर्सर लेके जाएंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसका कलर यहाँ से बदल जाता है। तो हावर करने पर इसका कलर बदल रहा है, लेकिन ध्यान से देखिएगा इसके अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है जब हम यहाँ पर हावर करते हैं तो इसका कलर यहाँ पर नहीं चेंज होता। मान लीजिए हम चाहते हैं हावर करने पे इसका कलर येलो हो जाए, तो उसके लिए हमें आना है अपने नोटपैड प्लस प्लस में और एल आई ये हावर जो लिखा है कलर करने के लिए, टेक्स्ट का कलर चेंज करने के लिए एक प्रॉपर्टी होती है कलर प्रॉपर्टी। यहाँ पे कलर प्रॉपर्टी यूज करेंगे, कॉलन लगाएंगे और यहाँ पे हम येलो रखेंगे। यानी कि जब हम माउस का कर्सर अपने टेक्स्ट के ऊपर ले जाएं तो बैकग्राउंड कलर रेड होना चाहिए और टेक्स्ट का कलर येलो होना चाहिए। लेकिन बैकग्राउंड कलर रेड हो रहा है, टेक्स्ट का कलर अभी येलो नहीं हो रहा। उसके लिए यहाँ पे हमने कोड लिखा कलर येलो और फाइल को सेव करेंगे, आएंगे ब्राउज़र में और इसको करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जब हम इसमें माउस का कर्सर लेके जाते हैं तो इसका कलर भी चेंज हो रहा है और यहाँ पर इसका टेक्स्ट का कलर जो है वो भी चेंज हो रहा है। तो इस तरीके से अगर कोई भी हमको navigation bar बनाना हो या फिर हम कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उस वेबसाइट में जो भी navigation bar होते हैं इसी तरीके से बनाए जाते हैं। बहुत ही सिंपल सा कोड है, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। सबसे ऊपर यहाँ पर जो लिखी गई है ये, ये हमारी CSS है और इसके नीचे जो भी कोड लिखा गया है हमारा HTML का कोड है। तो आप लोग इस कोड को बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे और आप लोग इस वीडियो को बार-बार देखिएगा ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाएं। अगर आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। तो चलिए इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं navigation bar और अगले वीडियो में हम HTML और CSS की सहायता से टेबल बनाएंगे जो बहुत ही प्रोफेशनल टेबल होगी, आप लोग समझ रहे होंगे। अभी हम आप लोगों को उस टेबल का डेमो दिखा रहे हैं कि वो टेबल हमारी किस तरीके से होगी। यहाँ पर आप लोग जो स्क्रीन पर देख पा रहे हो यही हमारी टेबल है। इस टेबल को हम अगले वीडियो में डिजाइन करना सीखेंगे HTML और CSS, HTML और CSS की सहायता से इस टेबल को हम कैसे डिजाइन करते हैं। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में और इस वीडियो में हम केवल navigation bar तक ही रखेंगे। और वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks for this watching video.